ये लंदन में बना बिग बैंग कावर की तरह भी कुछ दिखता है और इसके बारे में हम आपको एक बार और बता दें कि इसकी घड़ियां पहले बंद पड़ी हुई थी नवाब सहाब के जरीए बनवाया गया शाही तालाब सत्खंडा टावर लेकिन अब ये सिर्फ चाड़ी मंजिला है मुस्कुराइए कि आप लखनओ में है हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप सभी खा मेरे यूट्यूब चैनल वाइड लेंस भाई तारिक में बहुत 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 खोशांदी आज मैं हूँ लखनओ के हुसनाबाग घंटा घर परिसर में आप सभी को इससे रूबरू कराना चाहता हूँ ये घंटा घर तो अब बनता नहीं है ना आप इसका कॉंसेप्ट रहे गया है ना इसको लोग बनाती है सरकार ये पहले का कॉंसेप्ट था अंग्रेज पीरियट जब था उसमत ये घंटा घर बनाये जाते थे गंटी का जो आइकन है उसको भी बद्द दबाना न भूले क्योंकि जो भी एक नई वीडियो होती है उससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है उस घंटी के बटन को दबाने से इसलिए गुजारिश है कि अगर आप उस घंटी के बटन को भी दबा दे नई आने वाली वीड सुया गंपावडर से बनी है और यह सुया जो थी यह लंदन से लाई गई थी और इसका पैंडूलम जो है वह 14 फिट लंबा है यह क्लॉक टावर रिचर्ड रॉक्सफेल ने डिजाइन किया था यह अंग्रेज था कोई जिस जो रिचर्ड रॉक्सफेल उसने इसका डिजा होते हैं और यहां पर खाने पी लेगी काफी चीजें आपको मिल जाएंगी लोग काफी यहां पर अपना वक्त बिताते हैं आकर के और यह घंटा घर उस वड़ी बहुत फेमस हुआ था जब यहां पर इनर्सी का जब यहां पर धरना परदशन चल रहा था तो उस वज़ा से भी बहुत फेमस हो गया था बताते हैं कि उस टाइब इसे बनवाने में एक लाग पच्छतर हजार रुपे का खर्च आया था और यह जो टावर यह क्लॉक टावर जो है यह मैं आपको बताता चलू कि यह जो बनाया गया था यह सर जॉर्ज कूपर के वेलकम में 1881 में इसको बनवाया गया था और यह जो अभी अपने जो लाब बताया है आपको यह ब्रिटिश के यह पहले लेफ्टियन गवर्णर अवद शेतर के यह लेफ्टियन गवर्णर हुआ करते थे और इस टावर में ब्रिटिश आर्किटेक्चर देखने को मिलता है और यह लाल इटो से यह बनाया गया है वह लाब किसे आप हैं जो आफ रसिया बनी देख रहें हैं इसमें यह चुकिंड यहां पर कुछ सेघुटीगार्टस रहते हैं उन्होंने बन इसमें रसिया बना रखिया ऐसे ताकि कोई इस परिसर में अंदर न जाने पाए यह बहुत बड़ा परिसर है इसका इसमें शाम के वद बहुत भी रहती है इस वक्त भी आप यह देख रहा हूँ यह काफी लोग यहां बैठे हूँ है यहां की छाओं में यह देखिया आप जो बहुत उचा यहीं सलसट मीटर उचा यह टावर है नाजरीन इसके उपरी हिस्से के ऊपर एक पीतल की च्रिया लगी वी है जो आज भी हवा का रुख बताती है और आज में कोशिश यह करूँगा कि इस घंटा घर के अरीब परीफ़ रात का जो समा होता है वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा यह लंदर में बना बिग बैंग टावर की तरह भी कुछ दिखता है और इसके बारे में हम आपको एक बार और बता दे कि इसकी घड़िया पहले बंद पड़ी हुई थी लेकिन इस घड़ी को बनाने के लिए दो लोगों ने बहुत मेहनत की है जोकि दोहजार दत्यश में यहांके तत्कालीन डियम ने इसको फैसला किया कि इसकी घड़ी को बदल दिया जाए और इसकी जो घड़िया है गेर और चावी के ओपर डिपेंड है तो इसको एलेक्ट्रॉनिक घड़ी कर दी जाए लेकिन इसमें जहां के दो लोगों ने 2010 में जाकर के DM से मिले और उनसे एक परमीशन मांगी दो लोगों ने DM से अनुरोद किया कि हमें इसे सही करने का मौका दिया जाए उनकी कोशिश ये थी कि इस मशीन को इलेक्टॉनिक मशीमें न बदला जाए ट कालीन बियम ने उन दो लोगों को परमीशन दे दिया और उन दो लोगों का जो नाम था जो मैं आपको बताता चलू उन दो लोगों का जो नाम था उन्हें नाम एक था कैप्टान परितोष चौहारacas और अख्रश अगर्वाल को इसकी मरम्मत की जिम्मेदारी दे दी गई कई साल की लगातार मेहनत के बाद आखिरकार उनोंने इस घड़ी को चला दिया और ये घड़ी अपना वक्त बताने लगी बैराल इस धरोहर को बचाने के लिए उनका धन्यवाद और अल्ला उनको सलामत रखे जिन्होंने इस काम हो किया वरना ये धरोहर जो थी ये इंग्लिश पीरियट की थी ये खतम हो जाती और ये भी इलेक्टोनिक उसमें बदल जाती नाजरीन ये जो आप देख रहे हैं इस वक्त का जो नजारा है ये रात का नजारा है आप ये लाइटेंज जल चुकी है इस घंटा घर के आसपास की और घंटा घर के भी पूरी तरह से लाइट पड़ रही है और ये रात का पुरा व्यू है जिससे आप को मैं दिभाना चार हो और दिभाने की कोशिश भी कर रहा हूँ और नाजरीन ये जो तो आप देख रहे हैं सामने एक ये तालाब है जिसे शाही तालाब के नाम से जाना जाता है और इसे 1836 में मुहम्मद अली शाह ने इस तालाब को बनवाया था इस तालाब का रात का नजरा तो हमने आपको करा दिया अब ये दिन की रोशनी का ये नजरा है और ये शाही तालाब के नाम से इसे जाना जाता है और इसकी चारों तरफ साइकों के तादाद में शड़िया है और बीच में इसका बरसाथ का पानी भरा हुआ है जिसमें आप देख रहे हैं इसमें म्यूजिकल फाउंटेन भी लगा हुआ है और बताते हैं कि नवाबों के दौर में इस जगा पर कुछ कम्प्रिशन्स वगरा हुआ करते थे जैसे सुईमिक वगरा का इस तरह का तो यह स्टेडियम की तरह चारों तरफ से बना हुआ है और इसे शाही तालाब के नाम से जाना जाता है जो 1836 में मुहम्मद इलिशाह ने इसे बनवाया था और नवाब साहब के दौर में इस तालाब के अंदर जो पानी आता था वो गुमती नदी से आता था लेकिन उसके बाद फिर वो किसी वज़ा से वो पानी बंद हो गया और अब इसमें जो यह पानी आप देख रहे हैं यह परसाथ का पानी घंटा हुआ है और यह फोमती नदी का पानी नहीं है अभी इस वक्त तो गोग की वर्षणी में यहां पर सन्नाटा है लेकिन यह शाम को जब शाम होने पर यहां पर जब लोगों की फिर जमा होती है तो यह देखने के लायक रहता है यहां पर काफी दुकाने हैं जो खाने पीने के सच जाती है तो लोग बड़ी दूर दूर सर यहां पर आते हैं खाले पीने के लिए और अपना वक्त पिताने के लिए दोस्तों अब मैं पहुँच चुका हूँ एक जगा और है जिसे सत्खंडा टावर कहते हैं इस टावर को नवाब मुहम्मद अली शाह ने बनवाया था यह उसे साथ मंजिला बनवाना चाहते थे ल वकोर आकार में यह सत्खंडा टावर बना हुआ है और इसके चारों तरफ छोटा सा एक पार्ग भी बना हुआ है यह भी उसनाबाद पुराने लखनों में ही पड़ता है नाजरीन ये एक बहुत बड़ा एरिया है घंटा घर का जो उसनाबाद जहाम ने आपको बताया है उसी में ही ये शाही ताला भी बना हुआ है और उसी से ही लगा हुआ ये सत्खंडा टावर भी है इस टावर को मुहमद रिशा ने 1842 में बनवाया था उनका असल में ख्वाब ये था कि अवद में एक ऐसी इमारत हो जिसे हम पूरे शहर को हम देख सकें ये उनका ख्वाब था और उनकी कोशिश भी ये थी कि ये दुनिया का एक अजूबा बन सके लेकिन ऐसा हो नहीं पा गया था दरसल नवाबों के हां ये माना जाता था कि अगर किसी इमारत को बनवाने के दौरान उस बनवाने वाले की अगर अचानक से मौत हो जाती है तो उसको मनहूस मान लिया जाता था और उस इमारत की तामीर को रोब दिया जाता था तो जिस तरह से इमारत उस दौरान तक बनना था जो अब ये सिर्फ चार मंजिला बनकर खड़ी भी है लेकिन उसके बावजूद भी इसका इस्ट्रक्टर देखने में इसके लाल पत्थरों की चुनाई से देखने में लगता है कि ये एक अपनी खुबसूर्ती को ये खुद बयान कर रही है इस मिलार का इस्ट्रक्टर देखने में ऐसा लगता है कि इटली के लिनन टावर आफ पीसा को आप देख रहे हो किसी भी चीज की अगर केर नहीं की जाती है तो उसका यही हाल होता है देखिए पानी कितना गंदा हुआ है इसक्ट इस सप्खंडा टावर के दोनों तरफ एक तरफ तो इस एक चोटा सा ग्राउंड पड़ा हुआ है और एक तरफ इसमें चोटा सा बागीचा इसमें फुल पौते लगे हुए है और उसके सामने एक तरफ एक हौस बना हुआ है जिसमें कुछ फवारे और इस तरह से पानी भ मंजिल बनी भी है उस मंजिलों पर आप देखेंगे कि उस पे खास भूस काफी जमा हो चुकी है जिसकी सफाई की जरूवत है चुकि एक धरोहर है हमारी तो इस चीज के उपर खास खयाल लगना चाहिए तो नाजरीन अब मैं आप से यही कहूँगा कि आप मुसकराए कि आप लगनों में हैं और यह वही एक तारिफी रास्ता जिससे आप बारहा इस रास्ते से गुज़र चुके होंगे और यह वही गेट है जिसमें से भी आप तई बार मुझ्डे होंगे और यह उसी घंटा घर या शाही तालार उसके सामने का यह रोड है और यह गेट बना हुआ है जिस आप देख रहे हैं तो आरी पी गेट है रवाबों पर दौर का है यह नाजरें इस व्लॉग को यहीं एंड करते हुए आपसे गुजारिश है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक करिए कमेंट करके भी मुझे बताईए कि कैसी लगी और शेयर भी करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें तो कोई नई वीडियो हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएं बातें और भी है जानकारी और भी है लेकिन आज के लिए सिर्फ इतना ही तब तक के लिए आप अपना और अपनों का खयार लखें खुश रहें सलामत रहें मिलते हैं अगले जानकारी के साथ अगले व्लोंग में